फिल्म सुल्तान वैसे तो बॉक्स ऑफिस पर कमाल कर रही है, लेकिन ये फिल्म एक मुसीबत में भी फंस गई है। बिहार के मुजफ्फरपुर में एक स्थानीय अदालत में Salman Khan पर कथित धोखाधड़ी के मामले में सुनवाई हुई। मुजफ्फरपुर के निवासी मोहम्मद सारिब अंसारी उर्फ सारिब बाबा ने 8 जुलाई को मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट की अदालत में एक शिकायत मामला दर्ज कराया था। ये शिकायत बॉलीवुड अभिनेता Salman Khan, अभिनेत्री Anushka Sharma, फिल्म निर्देशक Ali Zafar Abbas और अन्य के खिलाफ दर्ज हुई थी। सारिब का कहना था कि पिछले सप्ताह रिलीज सुल्तान के कलाकार सलमान ने उन्हें उनकी जिंदगी पर आधारित फिल्म बनाने के लिए रॉयल्टी के रूप में 20 करोड़ रुपए देने का वादा किया था। उनके वकील सुधीर कुमार ओझा ने कहा कि सारिब ने साल 2010 में मुंबई में सलमान को अपनी कहानी सुनाई थी और अभिनेता ने वादा किया था कि अगर इस पर फिल्म बनाई गई तो वो इसके बदले उन्हें पैसे देंगे। सीजेएम मुजफ्फरपुर रामचंद्र प्रसाद के सामने मंगलवार को ये मामला सुनवाई के लिए आया, जिन्होंने इसे न्यायिक मजिस्ट्रेट प्रथम श्रेणी एस के त्रिपाठी की अदालत में स्थानांतरित कर दिया। इस मामले पर अगली सुनवाई 26 जुलाई को होगी। ये मामला कई धाराओं के तहत दर्ज कराया गया है। अभी वीडियो को लाइक करें, share करें और अभी चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की चटपटी न्यूज़ देखने के लिए। फिर मिलेंगे मसालेदार खबरों के साथ। Bye bye.